नमस्कार साथियों, मैं राजेंद्र कुमार newspointofview से हमारे नियमित कार्यक्रम अखबार की कतरनों में आपका स्वागत है। आज मैं आपको दो खबरें दिखाऊंगा। पहली खबर यह है, बोल्ड लेटर्स में छपी है कि हेवी ज्वेलरी के प्रति पुरुषों का रुझान बढ़ा, तेजी से बढ़ रहा है मार्केट। इसे जर्नलिज्म में एजेंडा सेटिंग बोलते हैं या प्रोपोगंडा बोलते हैं। दरअसल हीरे और सोने की खदानें हिंदुस्तान में अब पूंजीपतियों के हाथ में चली गई हैं। अब वो सोने चांदी हीरे को खपाने के लिए नए ठिकाने ढूंढ रहे हैं, नए एजेंडा सेट कर रहे हैं। मीडिया का उपयोग इसीलिए किया जाता है। लोग भी मीडिया के झांसे में आ जाते हैं। आप देखिएगा अगले कुछ वर्षों में लोग पैंट शर्ट की तरह भी ज्वेलरी धारण करेंगे, उसको फैशन का एक ट्रेंड बना दिया जाएगा। आपको लगेगा बिना ज्वेलरी पहने के हम अधूरे हैं, हम लोगों से पीछे जा रहे हैं। ये होता है एजेंडा सेटिंग और इसमें पूंजीपति पूरी तरह कामयाब हैं। आज चारों तरफ बाजारवाद है, पता नहीं कैसे कैसे आइटम्स हमारी ज़िंदगी में खपा दिए गए हैं और हमको लगता है इनके बिना ज़िंदगी में खुशी ही नहीं है। देखिए, आप ध्यान से देखिए अपने चारों तरफ किन चीज़ों पर आप बैठे हैं, किन चीज़ों का आप उपयोग कर रहे हैं, क्या वो ज़रूरी हैं? आपको ये बता दिया गया है ये आपके लिए ज़रूरी हैं। आप अपनी मेहनत की कमाई का पैसा पूंजीपतियों के हाथों में डाले दे रहे हैं। जितने जल्दी समझ जाएंगे उतना आपका भला होगा। दूसरी खबर देखिए, दूसरी खबर ये है कि फार्मेसी कोर्स के प्रति छात्रों का रुझान बढ़ा, रोजगार भी बढ़ा और रुझान भी बढ़ा। यही मीडिया और पूंजीपतियों का ट्रेंड सेटिंग है। इसको समझिए साथियों, खबरों को समझिए, जीवन को समझिए। क्या हम तुम अपना जीवन, स्वयं का जीवन खुद के नियमों पे चला रहे हैं, खुद की पसंद से चला रहे हैं कि समाज के ठेकेदारों द्वारा बनाए हुए नियमों और धारणाओं के अनुसार चल रहे हैं? आपको कब स्कूल जाना है, कब कॉलेज जाना है, कब शादी करनी है, कब नौकरी करनी है, कौन सी नौकरी करनी है, कब बच्चे पैदा करने हैं, ये समाज बताता है। ये आप अपने स्वयं के निर्णय लेते हैं। जरा सोचिए इस बात को। समाज के साथ साथ मीडिया भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
वही आपके जीवन में निर्णय लेता है कि आपको क्या पहनना है, क्या ओढ़ना है, कौन सा टूथब्रश इस्तेमाल करना है, कौन सा पेस्ट इस्तेमाल करना है। मोबाइल पर, टीवी पर, सड़कों पर हर जगह विज्ञापन चल रहे हैं। हर विज्ञापन में आपको कोई ना कोई सजेशन दिया जा रहा है, कोई ना कोई प्रोडक्ट के बारे में बताया जा रहा है, कोई ना कोई कॉलेज और यूनिवर्सिटी के बारे में बताया जा रहा है। मीडिया ही तय करता है कौन से कोर्स में जाना है, कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है। क्या आपका जीवन मीडिया और समाज तय करेगा कि आप तय करेंगे? मीडिया ही आपको बताता है कौन सा कोर्स करने से फ़ायदा है, कहाँ आपकी अच्छी नौकरी लग सकती है, कहाँ से आप ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। क्या ज़िंदगी में आपकी प्रायोरिटीज़ यही हैं? आगे हम इस बारे में बात करते हैं। मीडिया जो भी आपको बताता है उसके पीछे एक सुनियोजित माफिया होता है, एक सुनियोजित एजेंडा होता है, एक सुनियोजित प्रोपेगेंडा होता है। ये जो खबर छपी है फार्मेसी कोर्स के बारे में, फार्मेसी कॉलेजेस के बारे में, उसके पीछे शिक्षा माफिया है। इस खबर में फार्मेसी कोर्स के फ़ायदे गिनाए जा रहे हैं, साथ ही साथ बी आर्क और बी नहीं करने के फ़ायदे बता रहे हैं या करने के नुकसान बता रहे हैं। पंद्रह बीस साल पहले यही मीडिया, यही सरकार, यही समाज आपको इंजीनियरिंग की ओर धकेले दे रहा था, एमबीए की ओर धकेले दे रहा था। हर बच्चा, हर दूसरा बच्चा, हर तीसरा बच्चा इंजीनियरिंग करके निकल रहा था। मेरा अनुभव है दस बारह साल पहले इंजीनियर का बच्चा तीन तीन चार चार पाँच पाँच हज़ार की नौकरी करता था, वो भी उसको नहीं मिलती थी। एटीएम बेचता था, सेल्स लाइन में जाता था। क्या हुआ सरकार और मीडिया के दावों का? इंजीनियरिंग कॉलेज कुकुरमुत्ते की तरह उगाए थे इस प्रदेश में, जहाँ देखो इंजीनियरिंग कॉलेज। सरकार ने, पूंजीपतियों ने बहुत कमाया। सरकार ने तो इंजीनियरिंग कॉलेज की फीस भी जमा की है, ओबीसी की, एससी एसटी की। किसके पास गया वो फीस का पैसा? पूंजीपतियों के पास और सरकार के पास। और उस समय जिन्होंने भी एडमिशन लिया और रोजगार के लिए तरसते रहे, उन बच्चों की ऊर्जा का, उन पेरेंट्स के पैसों का क्या हुआ? सरकार, पूंजीपति सब पैसा कमा के निकल लिए।
ये जो खबर छपी है, ये खबर नहीं है, ये विज्ञापन है। दरअसल इंजीनियरिंग कॉलेज बंद होने लगे, कई विभाग बंद हो गए, तो प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज ने उन बिल्डिंग्स में फार्मेसी और नर्सिंग कॉलेज खोल दिए। अब उन फार्मेसी और नर्सिंग कॉलेज में छात्रों की ज़रूरत है, स्टूडेंट्स की ज़रूरत है। तो अभी ऐसी खबरें छप रही हैं, आपको लुभाया जा रहा है, आपको बताया जा रहा है कि फार्मेसी और नर्सिंग में बहुत रोज़गार है, और लोग फंसते भी हैं। इन्हीं मीडिया के लुभावने विज्ञापनों और खबरों के पीछे भागते हैं। क्या आपने करियर सिर्फ पैसा कमाने के लिए चुनना है? मैं सभी विद्यार्थियों और उनके पेरेंट्स को ये कहना चाहता हूँ कि इन मीडिया के विज्ञापनों और समाचारों पर बिल्कुल यकीन न करें। इन यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के पूंजीपतियों के विज्ञापनों पर बिल्कुल भी प्रभावित ना हो। ये सब दुकानें हैं। आप अपना करियर अपनी पसंद के हिसाब से, अपनी रुझान के हिसाब से तय करें। जब आप अपनी पसंद और रुझान के हिसाब से अपना करियर चुनेंगे तो आपको काम करने में आनंद मिलेगा। जब काम करने में आनंद मिलता है तो हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ किया जाता है। पैसा अपने आप आता है। आप पैसे के लिए काम ना करें, आप अपने पसंद के हिसाब से काम करें, पैसा तो आएगा ही। तो छोड़िए कि समाज क्या बोल रहा है और ये पूंजीपति मीडिया के साथ मिलकर आपको जो गुमराह कर रहे हैं उसको इग्नोर कीजिए। बड़े-बड़े विज्ञापनों में आपके करियर की चिंता करते हुए ये मालिक, ये पूंजीपति, ये मीडिया अपने खुद के करियर, अपने खुद की कमाई की चिंता करता है। वो अपने करियर की चिंता करता है। इस बात को समझिए, आपके करियर की चिंता आपको करनी है। आपको क्या करना है ये आपको अच्छे से मालूम है। किसी भी बाहरी विज्ञापनों, बाहरी खबरों से प्रभावित ना हो। जब एक बार आप कोई महंगी यूनिवर्सिटी या ऐसे कोर्स में दाखिला ले लेते हैं जिसका निर्णय आपने खबरों से प्रभावित होकर या विज्ञापनों से प्रभावित होकर लिया है, तो उसके लिए बैंक खड़े हैं लोन देने के लिए। फिर आपके बच्चे का और आपका अंतहीन गुलामी शुरू हो जाती है। बैंक की किश्तें पहले से ही मुंह बाएं खड़ी रहती हैं, इससे पहले कि वो कॉलेज से कोर्स करके निकले, सामने वो एक ईएमआई का नाग खड़ा ही रहता है। ये गुलामी है, इससे बचें। ऐसा काम करें, ऐसा कोर्स करें, ऐसा अध्ययन करें, ऐसा कॅरिअर चुनें जो आपको आनंद दे, आपको सुकून दे। ये जीवन आपाधापी के लिए नहीं है, ये जीवन आनंद के लिए है। काम ऐसा करें जो आपको सुकून दे। अंत में मैं यही कहना चाहता हूँ कि अपना जीवन हुनर और आनंद के साथ व्यतीत करें। खबरों और बाहरी तत्वों से बिल्कुल भी प्रभावित ना हो। नमस्कार।